अगली बात करते हैं दोस्तों classified military satellite of Russia. Russia ने अभी अभी क्या किया है ना, रशिया ने क्लासिफाइड मिलिट्री सैटेलाइट जो है वो लॉन्च की है। क्लासिफाइड है मतलब बहुत कम लोगों को पता है, किसी को उसके बारे में कोई सूचना नहीं है, ठीक है। ऐसा माना जा रहा है कि ये जो सैटेलाइट है दोस्तों, ये जो मिसाइल आती है ना दूसरे देश से, मिसाइल की early warning missile detection system है ये। पहले भी था रशिया का ये, रशिया के पास पहले भी एक ऐसा early warning missile detection system था, तो लेकिन वो 2014 तक वो काम किया, उसके बाद वो खराब हो गया, बंद कर गया। तो इसलिए अभी रशिया जो है ना, सैटेलाइट के माध्यम से कोई भी उसकी तरफ अगर मिसाइल आती है ना तो उसको डिटेक्ट नहीं कर पाएगी। तो अभी रशिया के पास जितना भी सिस्टम है वो ग्राउंड बेस्ड है, मतलब रशिया के पास ग्राउंड बेस्ड सिस्टम है और उस ग्राउंड बेस्ड सिस्टम के माध्यम से ही वो ये डिटेक्ट कर पाएगा कि भाई हाँ कौन सी मिसाइल उसके देश की तरफ आ रही है। ये जो सिस्टम है ना, जो सैटेलाइट बेस्ड, ये जो है न्यूक्लियर वॉर के टाइम के लिए बनाया गया था कि अगर मान लो कभी न्यूक्लियर वॉर हो जाता है, ठीक है, तो उस समय पे किस प्रकार से कम्युनिकेट किया जाएगा, तो उस कम्युनिकेशन के लिए ये सिस्टम बनाया गया था, ये मिलिट्री सैटेलाइट सिस्टम। इसमें बहुत सारी सैटेलाइट अंतरिक्ष में लगाई जाएंगी और इन सैटेलाइट के माध्यम से दोस्तों अर्ली वार्निंग दे दी जाएगी कि भैया कौन सी मिसाइल आपके देश पे हमला करने वाली है। एक पूरा पूरा का पूरा सिस्टम है, पूरा का पूरा कॉन्स्टिलेशन है जो इस पे काम कर रहा है, ठीक है, वो मैं अभी बताऊंगा आपको दोस्तों। लेकिन ये जो सिस्टम है नाउ इट्स नॉट वर्किंग. फिर इन्होंने 2019 के अंदर में एक नया सिस्टम बनाने की कोशिश की है और उसी में से एक है। तो एक टुंड्रा कैटेगरी की जो मिसाइल है, टुंड्रा सैटेलाइट जो है इन्होंने लॉन्च की है। चलिए उसी के ऊपर हम यहाँ पे बात करेंगे, ठीक है। Russia successfully placed into a military satellite believed to be a part of Kremlin early warning anti missile system. ये उसका early warning anti missile system होगा। अगर कोई मिसाइल रशिया पे छोड़ी जाएगी तो ये अर्ली उसको क्या कर देगी, वार्न कर देगी, देश को बता देगी पहले ही। The satellite is believed to be a Tundra satellite. ये जो सैटेलाइट अभी लॉन्च हुई है एक टुंड्रा सैटेलाइट है, a part of Russia early warning anti satellite system, जिसका नाम है क्यूपोल और डोम, ठीक है, क्यूपोल और डोम। ऐसा और भी है ना, जैसे थार्ड सुना था आपने, थार्ड है, ऐसे उसके पास भी है, क्या नाम लेते हैं इसका, इजराइल के पास भी है ऐसा ही एक सिस्टम, ठीक है। इजराइल के पास कौन सा है वो, इजराइल का है ना डोम, जिससे हमास से वो बचता है, ठीक है, कौन सा है वो, डोम ही है ना, आयरन डोम। तो ऐसा इनका भी था, डोम और क्यूपोल इन्होंने नाम दिया था उसका। तो ऐसा माना जा रहा है कि ये जो क्रेमलिन का एक early warning anti missile system है, ऐसा माना गया कि रशिया के लिए एक एंटी मिसाइल की तरह काम करेगा, वार्निंग सिस्टम की तरह काम करेगा। इसको भी नाम क्यूपोल और डोम नाम इसको दिया गया है। डिटेल में बात करते हैं तो टुंड्रा सैटेलाइट जो है, it is a constellation of missile early warning satellite established by Russia between 2015 and 2020। तो ये जो है ना, ये 2015 से लेकर 2020 के बीच के बीच में इसको स्थापित किया गया था। It carries a secure emergency communication payload to be used in case of nuclear war. ये एक बहुत सिक्योर सिस्टम है दोस्तों, इसका इस्तेमाल केवल आपातकालीन संचार के अंदर में किया गया। आपातकालीन संचार कब? जब न्यूक्लियर वॉर होता है तो ऐसी अवस्था में, और ये बिल्कुल सिक्योर प्लेटफॉर्म है।
इसको हैक करना या इसका डेटा लीक होना बहुत ही मुश्किल है। It is a series of satellite. इसके अंदर में जो डोम और क्यूपोल हम बात कर रहे हैं, इसके अंदर में बहुत सारी सैटेलाइट आपकी लॉन्च होनी है। It is a series of satellite that are, that are the next generation of Russia early warning satellite to be replace the early warning satellite of OKO-1 system. तो इससे पहले क्यूपोल और डोम से पहले भी यहां पर एक सिस्टम था जिसका नाम क्या था दोस्तों, OKO-1, ये नाम था, ठीक है, OKO-1 अर्ली वार्निंग सिस्टम है ये भी। OKO-1 system, the final OKO system जो है, ठीक है, जो फाइनल था ये खराब हो गया, लास्ट वाला 2014 तक ऑपरेट था। उसके बाद में रशिया के पास में अंतरिक्ष में कोई early missile warning detection system नहीं है, तो रशिया को अपने ग्राउंड बेस्ड सिस्टम पर ही डिपेंड रहना पड़ता है, ठीक है। रशिया अपने ग्राउंड बेस्ड सिस्टम पर ही क्या करता है, डिपेंड करता है। They are part of unified space system. अब ये जो आप देख रहे हो ना ग्राउंड बेस्ड सिस्टम की जिसकी बात कर रहे हैं, ठीक है, जो हम क्यूपोल और डोम बना रहे हैं, वास्तव में एक रशिया एक सिस्टम बना रहा है जिसका नाम है यूनिफाइड स्पेस सिस्टम, ठीक है। ये यूनिफाइड स्पेस सिस्टम बना रहा है, इसी को हम क्यूपोल और डोम का नाम भी देते हैं, ठीक है। इसके अंदर में वो क्या करेगा, बहुत सारी जियो स्टेशनरी सैटेलाइट लगाएगा ऑर्बिट के अंदर, जियो स्टेशनरी ऑर्बिट। और जियो स्टेशनरी ऑर्बिट मैंने बताया था क्या होता है, धरती से इक्वेटर से लगभग लगभग 36,000 किलोमीटर आपका ये ऊपर होता है, और धरती से आप देखोगे तो ये स्टेशनरी दिखाई देता है। तो ये पृथ्वी से ऊपर जो है जियो स्टेशनरी ऑर्बिट के अंदर में सैटेलाइट लॉन्च करेगा। अनवील्ड इन 2019, ये जो प्रोग्राम था क्यूपोल और डोम का, इसने 2019 के अंदर में लॉन्च किया था। Kupol is design to detect launches of ballistic missile missile. कोई भी देश इस, जब ये लॉन्च हो जाएगा, पूरा काम करेगा ना, उसके बाद क्या होगा कि अगर कोई भी देश जो है ना, ठीक है, यूपीएससी 101 पे क्लाइमेट एंड ज्योग्राफी 101 चैनल पे फिजिकल, ठीक है, वाली, ओके, तो जब भी ये लॉन्च हो जाएगा ना दोस्तों, तो अगर रशिया के ऊपर में कोई भी बैलिस्टिक मिसाइल से हमला करता है तो रशिया को पता भी चल जाएगा, और साथ-साथ में रशिया को ये भी पता चल जाएगा मिसाइल कहां से आई है। तो वो बैलिस्टिक मिसाइल का जो, जो एग्जैक्ट लोकेशन है वो उसको भी क्या कर लेगा, ट्रेस कर लेगा ये, ठीक है। एंड साथ ही साथ में दोस्तों देखो, मेरे साथ जुड़ के आप प्लस कोर्स भी कर सकते हो। प्लस कोर्स करने के लिए दोस्तों मैं आपको बताता हूँ, ये जीएस का प्लस कोर्स है, तो यहाँ पर आप प्लस और आइकॉनिक दो प्रकार के सब्सक्रिप्शन जो है आप यहाँ पे ले सकते हो दोस्तों, प्यारे बच्चों। ये आपके सब्सक्रिप्शन का प्राइस है 6 महीने, 1 साल, 2 साल, 3 साल, ठीक है। ये इधर है आइकॉनिक का सब्सक्रिप्शन है 1 साल, 2 साल और 3 साल का, ले सकते हो। कोड आपका क्या रहेगा, सुमित 10। तो ये मेरा टेलीग्राम चैनल है, पीडीएफ यहाँ दे दूंगा मैं, साथ साथ ये अपना कोड है, ठीक है, इसको यूज करना है to get the 10% off Unacademy. I hope you like the session, you enjoy the session. So guys please like the video, share it and subscribe the channel. Thank you very much, take care, bye bye, जय हिंद, लव यू गाइस।